Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं W. H. Auden की लिखी पोएम म्यूसी डेस बॉक्स आर्ट्स, जो उन्होंने 1938 में लिखी थी, जब उन्होंने बेल्जियम के royal museum of fine arts में विजिट किया था। तो इस पोएम का स्पीकर एक फाइन आर्ट्स के म्यूजियम में वॉक कर रहा है और वहाँ पे जो पेंटिंग्स हैं उनको एडमायर कर। आइए इसकी समरी को देखते हैं। जब वो गैलरी में से जा रहा है तो वहाँ पे वो काम देख रहा है 19वीं सदी से पहले के पेंटर्स के, और स्पीकर नोट करता है कि इन आर्टिस्ट्स ने बहुत ही अच्छे से उस ज़माने के लोगों की सफरिंग्स को दिखाया है। तो यहाँ पे ये एक्चुअल में एक एल्यूजन है। यहाँ बात हो रही है द सेंसस एट बेथलेहम की। ये एक फेमस पेंटिंग है जिसको Flemish Renaissance artist Peter Bruegel the Elder ने बनाया था, जिसमें कि सफरिंग्स का जिक्र हुआ था, लोगों को किस तरीके से तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता था हर दिन, उसका जिक्र था। तो यहाँ पे स्पीकर अटेंशन मांग रहे हैं लोगों की, आ, कि लोग खा रहे हैं और कोई विंडो खोल देता है और दूसरे लोग सिर्फ वॉक कर रहे हैं, और वहीं पर प्रेग्नेंट मैरी है और जोसेफ हैं, वो भी आते हैं कि उनका नाम लिखा जाए सेंसस में। सेंसस का मतलब होता है जनगणना। स्पीकर नोट करता है कि जो बूढ़े लोग हैं वो बहुत ही ज़्यादा उम्मीद लगाए बैठे हैं, एंटिसिपेट कर रहे हैं जीसस क्राइस्ट के जन्म को लेकर, और जो यंगर लोग हैं वो कुछ खास वेट नहीं कर रहे हैं ऐसे इवेंट का। तो ऐसे बच्चे दिखाए गए हैं इस पेंटिंग में जो गेम्स खेल रहे हैं, स्केटिंग कर रहे हैं, पॉन्ड के पास में खेल रहे हैं। स्पीकर के हिसाब से आर्टिस्ट बड़ा माइंडफुल है कि उसे ध्यान है कि जो हिंसा है वो कुछ एरियाज़ में होती है, कोई एक पर्टिकुलर एरिया होता है जहाँ पे केओस होता है और ज़िंदगी जो है वो उस केओस के भी आसपास चलती रहती है। आगे स्पीकर जिक्र करता है the massacre of the innocents का। ये एक ऐसी पिक्चर्स हैं जहाँ पर जो पहले क्रिश्चियन मार्टियर हैं, शहीद हैं, उनकी किलिंग की पिक्चर है। इस पेंटिंग में एनिमल्स बिल्कुल अलग ही चले जा रहे हैं या कुछ भी काम कर रहे हैं, उन्हें जैसे पता ही नहीं है कि यहाँ पे क्या घटना हो रही है। जैसे कुत्ते हैं वो कुत्तों जैसे काम कर रहे हैं, घोड़ा है एक कसाई का, वो अपने आप को खुजा रहा है, अपने पिछवाड़े को खुजा रहा है पेड़ से। जानवर अपने अपने काम में लगे हुए हैं। फिर आगे एक और एग्जाम्पल आता है इस फिनोमिना को समझाने का, जहाँ पे वो एक और ब्रूगल की पेंटिंग की बात कर रहे हैं, landscape with the fall of Icarus. वो नोट करते हैं कि पिक्चर में सब कुछ ऐसा है जैसे डिसरिगार्ड किया गया हो इकैरस की वॉयलेंट डेथ का। एक किसान जो हल चलाता है पेंटिंग के अंदर, उसने शायद सुना भी होगा इकैरस को कि उसे पानी में पटका गया, वो चिल्लाया, बट ये इवेंट उस किसान के लिए कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। जो सूरज भी है इस पेंटिंग में वो हमेशा की तरह शाइन कर रहा है। इकैरस के जो पीले पैर हैं उनका रिफ्लेक्शन दिख उनका रिफ्लेक्शन दिख रहा है जब वो मरकी वाटर में जाते हैं। मरकी मतलब गंदला सा पानी। और फिर स्पीकर इस पोएम को कंक्लूड करते हैं ये कहते हुए कि एक इमेज है, एक बहुत ही विशाल लग्जरी जहाज़ है। उस जहाज़ ने भी ज़रूर विटनेस किया होगा कि इकैरस आसमान से गिरा, बट उसे क्योंकि एक सफ़र तय करना है तो वो आराम से सेल कर रहा है, वो आगे जा रहा है। तो इस जो पोएम की थीम है वो है ह्यूमन इनडिफरेंस टू सफरिंग, यानी इंसान को फ़र्क नहीं पड़ता किसी दूसरे की सफरिंग से। और ये इस टाइप की पोएम है जिसमें कि अलग-अलग जिक्र किए गए हैं, एल्यूजन्स हैं, तीन अलग-अलग पेंटिंग्स हैं, उन्हें एल्यूड किया गया है। पेंटिंग्स किसने लिखी मैंने आपको बताया, पीटर ब्रूगल द एल्डर। ये नॉर्दर्न रेनेसा के बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर थे, बेहतरीन पेंटिंग्स बनाया करते थे सोलहवीं सदी में। अब यदि हम फॉर्म की बात करें तो ये एक फ्री वर्स पोएम है। टोटल इसमें तीन स्टैंजा हैं। थर्टीन लाइन का स्टैंजा आता है, फिर एक एट लाइन का स्टैंजा आता है। I hope ये आपको समझ में आई होगी। इस पोएम के अंदर स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस स्टाइल को यूज़ में लिया गया है। मीटर तो कोई है नहीं क्योंकि ये फ्री वर्स है। राइम स्कीम की बात करें तो पहले स्टेंजा की राइम है A B C A D E D B F G F G E, और सेकंड स्टेंजा की राइम है A A B C D D B C.
इसका स्पीकर कौन है उसको कोई खास रिवील नहीं किया गया है, बट, uh, ऐसा लग रहा है कि ये जो स्पीकर है वो उस म्यूज़ियम में गया है और वहाँ पे बात कर रहा है। सेटिंग म्यूज़ियम का नाम मैंने आपको पहले ही बता दिया है, Musée Royal des Beaux Arts de Belgique, ऐसा नाम आपको याद नहीं होगा तो आप ध्यान रखें, बेल्जियम का रॉयल म्यूज़ियम है ये। I hope आपको ये मेरी कोशिश अच्छी लगी होगी। W. H. Auden की सबसे फेमस पोएम है ये और 1939 में ये new writings in its spring में छपी थी। बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि इसी वर्क की वजह से आगे जाके ऑडन को पुलिट्जर प्राइज़ भी मिला और इसी से उन्हें प्रेरणा मिली। The age of anxiety नाम की पोयम, एक लंबी पोयम है वो लिखने की, उसके जस्ट बाद उनको पुलिट्जर प्राइज़ मिला उसके लिए। सो I hope ये कोशिश आपको अच्छी लगी होगी। यदि लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो जल्दी से और अपने क्लासमेट्स को भी भेजो। All the best for your exams. फिर मिलेंगे और टॉपिक्स के साथ। यदि आप लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो इस चैनल को ज़रूर अच्छे से चेकआउट करो, इसकी प्लेलिस्ट भी संभालो। आपके कोर्स के काफ़ी टॉपिक्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। Thank you so much.